नमस्कार, Newsclick में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं इतिहास के पन्ने मेरी नज़र में। पिछले दिनों के नागरिकता संशोधन कानून और NRC पर छिड़ी बहस के दौरान ज़्यादा एम्फेसिस समकालीन राजनीति पर रही है। इसकी वजह सिंपल थी। इस मुद्दे को BJP और उनके नेताओं ने एक डॉग विसल के तौर पर इस्तेमाल किया। कहा कुछ गया, लेकिन इंटेंडेड टारगेट ऑडियंस को कुछ और सुनाई दिया। इसी कारण से इतिहास से जुड़ी कई इवेंट्स जो इस विवाद के जड़ में हैं, उनकी चर्चा कम हुई है। फलस्वरूप आज के नागरिक को कई बातों के बारे में पता ही नहीं है। हम लोग बंटवारे के बारे में क्या कुछ जानते हैं? क्या इस जानकारी के अभाव की वजह से समकालीन घटनाओं के बारे में हमारा विश्लेषण कुछ फीका पड़ जाता है? आज हम इस मुद्दे पर फोकस करेंगे। बात बंगाल Partition की होगी, क्योंकि CAA और NRC का डिस्कोर्स जब शुरू हुआ था Assam आंदोलन के दौरान, उसके बुनियाद में यूनाइटेड बंगाल का बंटवारा और उससे जुड़ी हुई ह्यूमन माइग्रेशन का इशू ही था। अनुमान लगाया जाता है कि करीब 1.8 करोड़ अल्पसंख्यक लोगों का पॉपुलेशन ट्रांसफर हुआ था जब ब्रिटिश इंडिया का विभाजन करके दो मॉडर्न और इंडिपेंडेंट नेशन स्टेट्स बनाए गए थे। किसी भी नेशन स्पेस या टेरिटरी को स्प्लिट करने की प्रक्रिया आर्बिट्रेरी होती है। हिंदुस्तान और Pakistan की बात भी अलग नहीं थी। बहुत वायलेंस हुई थी। वेस्ट पंजाब में तो जेनोसाइडल प्रोपोर्शंस में। बंगाल में भी वायलेंस हुई थी, लेकिन इसकी इंटेंसिटी का पीक 1946 में देखने को मिला था और ये कलकत्ता, नोआखाली और त्रिपुरा तक सीमित था। ब्रिटिश इंडिया के जो रीजन Pakistan के हिस्से हो गए, वहां से पंजाबी सिख और हिंदू, सिंधी, पख्तूनिस्तान के हिंदू और बंगाली थे। अगर हम एग्रीगेट फिगर्स को देखें, जो Pakistan से रिफ्यूजी बनकर आए थे, सबसे ज्यादा बंगाली थे।
लेकिन ये एक विडंबना है कि ज़्यादातर शोध और स्कॉलरशिप वेस्ट पंजाब से आए शरणार्थियों के बारे में हुई है, ना कि बंगाल केंद्रित रिफ्यूजीज और उस पूरे प्रोसेस के ऊपर। पंजाब के वायलेंस के लेवल्स की वजह से Pakistan से हिंदू और सिख माइनॉरिटीज़ का सवाल कुछ सप्ताह के अंदर सेटल हो गया था। वहीं दूसरी ओर पश्चिम बंगाल में मुसलमानों की और East बंगाल में हिंदुओं की पोजीशन सालों तक फ्लूइड रही और इवॉल्विंग रही। एक तरफ तो हिंदू पश्चिम बंगाल, Assam और त्रिपुरा आते रहे और वहीं दूसरे तरफ उन्नीस सौ बासठ तक करीब 15 लाख मुसलमान वेस्ट बंगाल छोड़कर East Pakistan में रिफ्यूजी बनकर चले गए। ये माइग्रेशन का सिलसिला पंजाब की तरह ओवरनाइट ट्रॉमा नहीं था, बल्कि ये समस्या एक लिंगरिंग इशू बन गई। इसी वजह से पश्चिम बंगाल के शहरी इलाकों में जगह-जगह झुग्गी डालकर रिफ्यूजी रहने लगे। ये ज़्यादातर कलकत्ता में थे। Partition के बाद यूनाइटेड बंगाल की कुल हिंदू पॉपुलेशन में से करीब एक करोड़ चालीस लाख लोग East Pakistan रह गए, लेकिन लगातार हालत बिगड़ते रहे बॉर्डर के दोनों तरफ। यही वजह थी कि हिंदुओं का East Pakistan से और मुसलमानों का पश्चिम बंगाल से रिफ्यूजी बनकर आने जाने का सिलसिला चलता रहा। 1947 में लगभग तीन लाख और चवालीस हजार हिंदू वेस्ट बंगाल आए। अगले साल करीब आठ लाख लोग आए। 1949 में तेईस लाख तेरह हजार हिंदू शरणार्थी आकर बस गए। भारत सरकार ने वेस्ट पंजाब से हिंदुओं को इवैक्यूएट करने के लिए एक पॉलिसी बनाई थी। East Pakistan से हिंदुओं को रेस्क्यू करने के लिए कोई ऐसी नीति नहीं बनाई गई थी। जोर इस पर दिया गया कि किस तरह से पाकिस्तानी एडमिनिस्ट्रेशन को हिंदुओं को वहां सिक्योरिटी प्रदान की जा सकती है ताकि मास एक्सोडस नहीं हो। कोशिश यही थी कि दोनों तरफ और मारकाट ना हो। इंटर डोमिनियन कॉन्फ्रेंस की गई कलकत्ता में अप्रैल 1948 में। केसी नियोगी भारत के मिनिस्टर ऑफ रिहैबिलिटेशन और Pakistan के वित्त मंत्री गुलाम मोहम्मद ने मीटिंग की। इसके बाद एक जॉइंट स्टेटमेंट भी इशू किया गया। यह कहा गया कि मास एक्सोडस रोकने का प्रयास दोनों देश करेंगे। यह भी एग्री किया गया कि दोनों देश में माइनॉरिटी बोर्ड्स का गठन किया जाएगा। इस मीटिंग का लगातार फॉलोअप भी हुआ, परंतु 1950 में हिंदू मुसलमान दंगे फिर से East Pakistan में शुरू हो गए।
इसके रिएक्शन में कलकत्ता में भी राइट्स हुए। पश्चिम बंगाल में बहुत हिंदुओं का मत था कि East Pakistan में घुसकर मिलिट्री इंटरवेंशन होना चाहिए। नेहरू ने भी यूज ऑफ फोर्स के बारे में सीरियसली सोचा। मार्च 1950 में ईस्टर्न फ्रंट पर हेवी ट्रूप मोबिलाइजेशन भी उन्होंने किया। नेहरू ने इंग्लैंड और अमेरिका पर दबाव बनाया कि वे Pakistan को बोलें कि उन्हें हिंदुओं को प्रोटेक्ट करने के लिए सीरियस कदम उठाने चाहिए। लेकिन इन सब कदमों का East Pakistan की स्थिति पर कोई असर नहीं पड़ा। नेहरू पर Hindu Mahasabha के अलावा Congress के अंदर से भी अटैक होने लगे। उनके बंगाल पॉलिसी का बहुत क्रिटिसिज्म हो रहा था। अल्टीमेटली नेहरू की रणनीति कामयाब हुई और Pakistan के प्रधानमंत्री लियाकत अली दिल्ली आए और नेहरू से समझौता किया। इसको नेहरू लियाकत पैक्ट या दिल्ली पैक्ट कहा जाता है। जब लोकसभा में अमित शाह ने CAA पेश किया था तो उन्होंने बार-बार कहा था कि ये पैक्ट नेहरू की वीकनेस को दर्शाता है। उनका कहना था कि जब Pakistan की तरफ से इस पैक्ट का वायलेशन हुआ, नेहरू ने कोई कदम नहीं उठाए। अप्रैल 1950 में नेहरू लियाकत पैक्ट के ऑपोजिशन में श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने सरकार से इस्तीफा दे दिया और नेहरू पर आक्रमण करने लगे। मुखर्जी ने बहुत एक्सट्रीम मांग रखी। उन्होंने ये भी कहा कि बंगाल के विभाजन को खारिज कर देना चाहिए, जबकि महासभा ने स्वतंत्र बंगाल का विरोध किया था। उनको लगता था कि हिंदू वहां माइनॉरिटी हो जाएंगे और इसीलिए बंगाल के Partition को सपोर्ट किया था। मुखर्जी ने यह भी कहा कि भारतीय मुसलमानों को फोर्सफुली डिपोर्ट किया जाए, लेकिन नेहरू ऐसा कैसे कर सकते थे? आखिरकार भारत तो टू नेशन थियरी के विरोध में थी और हर धार्मिक समुदाय को इक्वल राइट्स प्रदान करने के लिए कमिटेड थी। उल्लेखनीय है, Sardar Patel ने पहले नेहरू की बंगाल पॉलिसी को क्रिटिसाइज किया था, परंतु दिल्ली पैक्ट के बाद इसके समर्थन में वे कलकत्ता गए और इसका इंप्लीमेंटेशन भारत के साइड से इंश्योर किया। हालांकि Nehru Liaquat pact long run में कामयाब नहीं रही, लेकिन तात्कालिक तौर पर कलकत्ता में दंगे रुक गए। पश्चिम बंगाल में हिंदुओं का इनफ्लो घट गया।
साथ ही हिंदुओं का East Pakistan में वापसी की रेट काफी बढ़ गई। कई हजार मुसलमान भी भारत लौट कर आए। East Pakistan में लेकिन हिंदुओं पर पुनः अत्याचार होने लगा। 1950 में करीब 16 लाख शरणार्थी आए और उन्नीस सौ इक्यावन में लगभग 2 लाख लोग। इतने ही एस्टिमेटेड रिफ्यूजीज उन्नीस सौ बावन में आए। हर साल वेरिएबल मात्रा में शरणार्थी आते गए, लेकिन उनका नंबर काफी घट गया 1955 तक। मगर जब 1956 में Pakistan ने इस्लामिक संविधान को एडॉप्ट किया तो फिर से East Pakistan से रिफ्यूजी के नंबर में इजाफा हुआ और उस साल सरकारी आंकड़ों के आधार पर तीन लाख बीस हजार अपनी जन्मभूमि छोड़कर भारत आ गए। ये कहानी चलती रही। जिस साल हिंदुस्तान Pakistan में रिश्ते अच्छे रहे उस साल इमिग्रेशन कम हुआ और जिस साल रिलेशंस टेंस रहे ज्यादा। 1981 में पश्चिम बंगाल की सरकार ने अनुमान लगाया कि स्टेट में हर छठा इंसान रिफ्यूजी है। East Pakistan से शुरू के सालों में जो आए थे वे अपर क्लास के लोग थे, लेकिन बाद में आने वाले लोअर इकोनॉमिक स्ट्राटा के लोग थे। इसकी वजह से सोशल कॉन्फ्लिक्ट्स भी हुए पश्चिम बंगाल में, रिसोर्स की कमी महसूस होने लगी जब। बहुत सेकुलर स्कॉलर्स का भी कहना है कि शायद नेहरू ने हिंदू एक्सोडस रोकने को प्रायोरिटाइज करके गलत किया। उनका ज्यादा ध्यान रिफ्यूजीज के रिहैबिलिटेशन पर होना चाहिए था। केंद्रीय सरकार का फोकस वेस्ट Pakistan से आए हुए 70 लाख रिफ्यूजीज पर था। इसी वजह से बंगाल में रिफ्यूजी क्राइसिस पर उतना ध्यान नहीं दिया गया। सिचुएशन बहुत सीरियस हो गई। शरणार्थी मानते थे कि वेस्ट बंगाल में बसने का उनका हक है और वहां की सरकार और लोगों के हिसाब से बर्डन पूरे देश को शेयर करनी चाहिए। Bangladesh के लिबरेशन के बाद हिंदुओं का पलायन कम हो गया। 1951 के सेंसस के मुताबिक East Pakistan में करीब 22% हिंदू थे। वहीं 1974 में लिबरेशन के बाद का पहला सेंसस ये घटकर 14% पर उतर गई। मिलिट्री रूल पीरियड में भी हिंदुओं के पलायन में बढ़ोतरी हुई। इसी वजह से 2011 के सेंसस के अनुसार सिर्फ 8.4% हिंदू Bangladesh में बचे थे।
लेकिन रिसेंटली एक बहुत सेटिस्फैक्ट्री और लॉडेटरी फैक्ट हमारे सामने आया है। 2015 में Bangladesh ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से Bangladesh का हिंदू पॉपुलेशन पहले से बड़ा है और 10.7% तक पहुंच गया है। क्योंकि Bangladesh में कई सालों से एक नॉन डिस्क्रिमिनेटरी सरकार सत्ता में है, हम अनुमान लगा सकते हैं कि हिंदुओं की आबादी और बड़ी होगी। किसी भी देश में जिसके मॉडर्न नेशन स्टेट के एवोल्यूशन प्रोसेस के बुनियाद में इंटर कम्युनिटी वायलेंस रहा हो, वहां रिलैप्स का खतरा हमेशा रहता है। कम्युनल कॉन्फ्लिक्ट हिंदुस्तान की रियलिटी है। ये मुद्दा हमारे पॉलिटिकल पार्टीज और गवर्नमेंट अक्सर अपने फ़ायदे के लिए फॉडर की तरह इस्तेमाल करते हैं। गांधी जी ने बंगाल के लोगों को सजेस्ट किया था कि वो अपने अंदर झांक कर देखें, खुद से पूछे कि कहीं दिलों का बंटवारा तो नहीं हो गया। विभाजन के बाद से हिंदुस्तान एक फ्रेजाइल स्टेट रहा, लेकिन बंगाल अपने कम्युनल हिस्ट्री को काफ़ी पीछे छोड़ आई थी। लोग एक दूसरे के साथ भाईचारे से रह रहे थे। बहुत दुख है CAA और NRC की पॉसिबिलिटी ने बंगाल को फिर से चौराहे पर खड़ा कर दिया है। बंगाल के एक प्रमुख कवि जीवनानंद दास थे। आज़ादी और बंटवारे के दौरान वे अपना East Pakistan में घर और ज़मीन छोड़ चले आए थे। उनकी एक कविता उन्नीस सौ बहुत मार्मिक है। कुछ पंक्तियां इस तरह से हैं। मैंने बहुत इंसानों का कत्ल किया है, मनुष्य के खून में मैं नहाया हूं। अगर मैं आवाज दूं तो खून की नदी जवाब देगी धीरे से। मैं यासीन हूं, हानिफ मोहम्मद। अगर फिर से पुकारूं तो लहूलुहान नदी गड़गड़ाएगी गगन विपिन शशि। किसको पता वो कहाँ रहते थे, नीचे के तबके के थे ना। कुछ क्या गलत बोल रहा हूं? कुछ चंद वोट और सत्ता में दो चार साल के लिए हमारे राजनेता अक्सर हमें गुमराह करने की कोशिश करते हैं। हमने आज भारत के, खास तौर से बंगाल के इतिहास के कुछ दर्दनाक पन्नों को खोला। अब आप तय करेंगे कि आप हमारे अतीत में हुई गलतियों से सबक लेंगे या फिर उनको दोहराएंगे।
क्या हम सब सरहद के दोनों तरफ में रहने वाले करोड़ों हिंदुओं और मुसलमानों को फिर से रिफ्यूजी बनने के लिए मजबूर करेंगे? अगर ऐसा होगा तो हम लोग टू नेशन थियरी, जिसके विरोध में गांधी जी ने अपनी जान दी, उसी को सत्य और सही करार देंगे। नमस्कार।